परंपरा, प्रतिष्ठा, अनुशासन। क्या आप जानते हैं इन शब्दों का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? अगर आपका आंसर है नारायण शंकर, तो आप भी मेरी तरह एक बहुत बड़े bollywood फ़ैन हैं। हाय, मेरा नाम Shrutika Garg है और मैं Supreme Court में प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हूँ। तो जैसा कि हम जानते हैं कि हम बचपन से bollywood movies देखकर बड़े हुए हैं और bollywood movies की जब बात आती है तब bollywood movies और controversies का एक बहुत पुराना संबंध है। तो यही आज का हमारा टॉपिक है। आज मैं बात करने वाली हूँ जब bollywood movies को Legal trouble का सामना करना पड़ा था। तो चलिए शुरू करते हैं। So the first movie is Bandit Queen. यह मूवी डाकू रानी फूलन देवी के जीवन पर आधारित थी। उन्नीस सौ चौरानवे में बॉबी आर्ट इंटरनेशनल प्रोड्यूसर्स ने जब ये मूवी रिलीज़ करने की मांग की, तब सर्टिफिकेशन बोर्ड ने इसे ए सर्टिफिकेट देने से इसीलिए मना कर दिया क्योंकि इसमें एक वॉयलेंट बलात्कार का सीन दिखाया गया था, जिसमें जो मेन कैरेक्टर थी मूवी की, डाकू रानी फूलन देवी, उनका बलात्कार होता है और उनको पूरे गांव में घुमाया जाता है। तो ये जो दृश्य था ये न्यूडिटी को दर्शा रहा था, इसीलिए जो सर्टिफिकेशन बोर्ड था उस टाइम पे उसने इस मूवी को सर्टिफिकेशन यानी ए सर्टिफिकेट देने से मना कर दिया था। अब ये जो मामला था ये पहुंचा था Film Certificate Appellate Tribunal के पास और Film Certificate Appellate Tribunal ने उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय सरकार के द्वारा दी गई गाइडलाइंस, जिसमें कहा था कि यदि कोई भी दृश्य जिसमें भले ही न्यूडिटी दिखाई गई है, लेकिन यदि वो दृश्य उस मूवी के प्लॉट को समझाने के लिए आवश्यक है तो सर्टिफिकेशन बोर्ड को ऐसे मामलों में सूझबूझ से काम लेना चाहिए। इस तरीके से मूवी को ए सर्टिफिकेट दिया गया। 31 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को यह मूवी एक फिल्म फेस्टिवल में दिखाई गई, जहां पर ओमपाल सिंह हूँ, जो एक कम्युनिटी इस मूवी में दर्शाई गई थी, उसके एक सदस्य वहां मौजूद थे। ओमपाल सिंह हूँ जी ने दिल्ली High Court में याचिका दायर करते हुए कहा कि यह मूवी महिलाओं के चरित्र पर गलत प्रकाश डालती है, साथ ही साथ उनके समुदाय पर भी गलत उंगली उठाती है। ओमपाल सिंह हूँ जी की याचिका पर दिल्ली High Court ने इस मूवी को दिए हुए ए सर्टिफिकेट को क्वैश किया, साथ ही साथ ये ऑर्डर दिया कि जब तक जो भी बताए गए दृश्य नहीं हटाए जाते तब तक इस फिल्म की रिलीज़ पर रोक लगाई जाए। अब ये मामला पहुंचा दिल्ली High Court की डिवीज़न बेंच यानी कि दो जज की बेंच के पास। जब ये मामला डिवीज़न बेंच के पास पहुंचा तो डिवीज़न बेंच ने भी दिल्ली High Court सिंगल जज के दिए गए निर्देश को सही मानते हुए इस फिल्म की रिलीज़ पर न सिर्फ रोक लगाई, साथ ही साथ यह भी माना कि इस मूवी का ये सर्टिफिकेट क्वैश किया जाना बिल्कुल सही था।
अब यह मामला इस तरीके से पहुंचा Supreme Court ने। Supreme Court ने लोअर कोर्ट के दोनों ऑर्डर्स को खारिज करते हुए कहा कि यह मूवी एक बहुत ही शक्तिशाली स्टोरी को दर्शाता है, साथ ही साथ इसमें दिखाया गया बलात्कार का जो दृश्य है वो दिखाया जाना इस फिल्म के पूरे प्लॉट के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इसीलिए ये दृश्य नहीं हटाया जाना चाहिए और सर्टिफिकेशन बोर्ड को इसको ए सर्टिफिकेट देकर पास कर देना चाहिए। और, और इस तरीके से इस मूवी को ए सर्टिफिकेट मिला और ये सिनेमाघरों में आई। अब बात करते हैं दूसरी मूवी की जिसका नाम था udta punjab। यह मूवी 2016 में आई थी और इस मूवी में पंजाब राज्य में जो यूथ के बीच जो ड्रग एडिक्शन है, जो नशों की लत है, उसके ऊपर प्रकाश डाला गया था। इस मूवी में shahid kapoor, kareena kapoor, dilji dosanjh और alia bhatt जैसे एक्टर्स ने अहम भूमिका निभाई थी। जब इस मूवी का पहले ट्रेलर रिलीज़ हुआ था तब बिना कट्स के इसको पास कर दिया गया था, लेकिन उसके दो ही दिन बाद जब इसका मॉडिफाइड ट्रेलर रिलीज़ हुआ तब इस मूवी को सर्टिफिकेशन बोर्ड ने पास करने से मना कर दिया और कहा कि इस मूवी में अभद्र गालियों का प्रयोग किया गया है और साथ ही साथ इस मूवी में पंजाब को एक गलत दृष्टि से दिखाया गया है। धीरे-धीरे इसमें पॉलिटिकल controversies भी इन्वॉल्व होने लगी कि इसके जो डायरेक्टर हैं इन्होंने कुछ पॉलिटिकल पार्टी से मिलकर पंजाब को डिफेम करने की साजिश की है। अब ये मामला पहुंचा Film Certificate Appellate Tribunal के पास। ट्रिब्यूनल ने सर्टिफिकेशन बोर्ड को ऑर्डर दिया कि इस मूवी को ए सर्टिफिकेशन दिया जाए। ए सर्टिफिकेशन देने के लिए Central Board of Film Certification ने ये शर्तें रखी कि इसमें कम से कम 89 कट्स लगाए जाएं। उन 89 कट्स में क्या-क्या था? जो भी अभद्र गालियाँ थीं उनका प्रयोग नहीं किया जाएगा और उसके अलावा शब्द जैसे कि एमपी, एमएलए, पार्लियामेंट इत्यादि शब्दों का प्रयोग बिल्कुल हटाया जाएगा। उसके साथ साथ उन्होंने कहा कि पंजाब का जहाँ भी रेफरेंस है, इवन अगर टाइटल में भी उसका रेफरेंस है तो उसको भी हटाया जाए। पंजाब और पंजाब से जुड़ी जितनी भी सिटीज़ हैं, पंजाब में आने वाली जितनी भी सिटीज़ हैं, उन सब का रेफरेंस हटाया जाए। इस तरीके से ये मामला पहुंचा High Court में और High Court ने एक बहुत ही बढ़िया टिप्पणी करते हुए कहा कि सर्टिफिकेशन बोर्ड का काम है सिर्फ सर्टिफिकेट देना। ये censor board जो टर्म है ये मीडिया के द्वारा दिया गया टर्म है और शायद सर्टिफिकेशन बोर्ड अब खुद को censor board ही समझने लगा है। उन्होंने कहा कि जब भी किसी मूवी को ए सर्टिफिकेट दिया जाता है उसका मतलब है जो 18 प्लस लोग हैं वो जाकर जब थिएटर में मूवीज़ देखते हैं, और हमारे इंडिया के लोग इतने ओपन माइंडेड हैं, इतने समझदार हैं कि उनको पता है कि किस चीज़ से उन्हें अफेक्ट होना है, किस चीज़ से उन्हें नहीं होना है, और ये जो सूझबूझ है वो उन पर छोड़ देनी चाहिए। तो इस तरीके से इस मूवी में सिर्फ एक कट बताया गया जिसमें Shahid Kapoor was urinating in front of the crowd. ये वाला सीन हटाने के बाद ये मूवी थिएटर्स में आई।
अब बात करते हैं तीसरे केस के बारे में, जिसका नाम है Lipstick under my burkha. यह मूवी 2017 में आई थी और इस मूवी में कोंकणा सेन शर्मा, ratna pathak शाह जैसी एक्ट्रेसेस ने अहम भूमिका निभाई थी। जब यह मूवी सर्टिफिकेशन के लिए Film Certification Board के पास गई, तब Film Certification Board ने इस मूवी को सर्टिफिकेट देने से मना कर दिया और उन्होंने इसका कारण बताया कि ये मूवी लेडी ओरिएंटेड थी और इसमें जो महिलाओं के द्वारा कल्पनाएं की जाती हैं उनको बड़े गलत तरीके से दर्शाया गया है। और उसके साथ उन्होंने कहा कि इसमें अभद्र गालियों का प्रयोग किया गया है और एक कम्युनिटी पर गलत तरीके से प्रकाश डाला गया है। जब यह मामला Film Certificate Appellate Tribunal के पास पहुंचा तो ट्रिब्यूनल ने यह ऑर्डर दिया कि सर्टिफिकेशन बोर्ड का काम होता है सर्टिफिकेट प्रोवाइड करना और अगर कोई भी सीन किसी भी तरीके से किसी मूवी को समझाने के लिए, उसके थीम को, उसके प्लॉट को समझाने के लिए आवश्यक है तो सर्टिफिकेशन बोर्ड की ड्यूटी बनती है कि उस फिल्म को सर्टिफिकेट प्रदान करे। इसके साथ साथ ट्रिब्यूनल ने यह भी कहा कि यदि कोई भी दृश्य उस फिल्म के प्लॉट को समझाने के लिए आवश्यक है तो उस सीन को भले ही सर्टिफिकेशन बोर्ड घटाने की मांग कर सकती है, लेकिन पूरी तरीके से हटाया जाना उचित नहीं है। इस तरीके से सर्टिफिकेशन बोर्ड ने काफ़ी आनाकानी के बाद इस मूवी को ए सर्टिफिकेट दिया। तो ये थी मेरी जानकारी जब Bollywood movies कानूनी चर्चा का विषय बनी। अगर आपको मेरा video पसंद आया है तो please like, share and subscribe to my channel. And also ये जो हमारा पेज है कानूनी परामर्श, इसको फेसबुक और इंस्टाग्राम पर लाइक फॉलो करना ना भूलें। Thank you.